जब मैं उनको पहले मिला था 2010 में अहमदाबाद में मिला था, तब वो अपने गुजरात के सीएम थे और हमारा मैच था साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट मोढेरा स्टेडियम में। उन्होंने माही भाई जो हमारे कप्तान थे इंडियन टीम के उस वक्त, तो तब भी माही भाई साथ में थे मोदी साहब के, तभी उन्होंने इंट्रोडक्शन करवाया कि ये रविंद्र जडेजा। तो मोदी साहब ने खुद बोला कि भाई ये तो अपना लड़का है, ध्यान रखना करके, ऐसे थोड़ा हंस के ऐसे लाइट मोड में। तो तभी मुझे अच्छा लगा था कि एक पर्सनली एक फ़ील होता है कि इतने बड़े व्यक्ति कोई अगर आपको पर्सनली बोले कि ये अपना लड़का है करके, तो एक अलग सी फीलिंग आती है। और बहुत ही अच्छा लगा जब उन्होंने ऐसा बोला। और उसके बाद मेरी मोदी सर से मुलाकात हुई थी 2019 में, जब मैं और मेरी वाइफ रीवाबा मिलने गए थे दिल्ली। तो तभी भी अच्छा लगा, सर ने 20-25 मिनट का टाइम दिया, उन्होंने गुजरात के बारे में बात किया, फिर क्या काम कर रहे, मेरी वाइफ से पूछा कि आप क्या कर रहे हो, क्या करना चाहते हो, ऐसे अच्छे अच्छे से बात किया और एक्सप्लेन, और सर ने सुना भी कि अच्छा आप बताओ क्या बात काम कर रहे हो गुजरात में और क्या अच्छा करना चाहिए डेवलपमेंट के लिए। तो एक बहुत अच्छी बात है कि जब प्रधानमंत्री खुद पूछते हैं कि और क्या डेवलपमेंट करना चाहिए गुजरात में, तो एक अच्छी बात होती है कि सभी लोगों से अपनी राय लेते हैं कि और अच्छा गुजरात को बेटर, गुजरात का विकास और अच्छा कैसे कर सकते हैं। इंडिया के बाहर हम कहीं क्रिकेट खेलने जाते हैं तो स्टेडियम में इतने सारे क्राउड आते हैं, उनमें से बहुत सारे गुजराती क्रिकेट के फैंस भी होते हैं। तो वो जब भी मिलते हैं तो बोलते हैं कि हम मोदी सर के साथ हैं, आप गुजराती हो, हमें प्राउड होता है, मोदी सर गुजराती है, हमें प्राउड फील होता है। तो वो सुन के बहुत अच्छा लगता है कि आप वर्ल्ड में कहीं भी जाओ, जब गुजरात की बात आती है तो narendra modi सर का नाम पहले आता है। जब हम दिल्ली में सर से मिले 2019 में, तब जब 15-20 मिनट की जो बातचीत हुई, तब सर ने एक बात बताई कि अभी मैं जो भी चेंजेस ला रहा हूँ, जो भी मैं अपने देश के हित में अच्छा कर रहा हूँ, कभी लोगों को अभी अच्छा ना भी लगे, सब लोग एग्री नहीं करेंगे मेरी थिंकिंग में, जो मैं सोच रहा हूँ, जो आगे बढ़ने को देख रहा हूँ, उसमें एग्री ना भी करें, क्योंकि कभी-कभी चेंजेस आना टाइम टाइम पे बहुत ज़रूरी होता है। तो सर ने बोला कि शायद अभी अपनी जो इंडिया की जनता है उनको अच्छा ना लगे, ये मैं अच्छे के लिए कर रहा हूँ, बट थोड़े टाइम के बाद जब वो समझेंगे, जब उनको रियलाइज़ होगा सबको कि नहीं ये सब अपने अच्छे के लिए, अपने देश के हित के लिए कर रहे हैं, अच्छे के लिए कर रहे हैं, तभी वो बहुत खुश होंगे और तभी उनको समझ में आएगा कि मैं जो अभी इतनी देश के लिए मेहनत कर रहा हूँ, देश के विकास के लिए मेहनत कर रहा हूँ, वो जब उनको रियलाइज़ होगा तब उनको समझ में आएगा कि जो मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ उसके पीछे का राज क्या था। मुझे पर्सनली जानते हैं, बट सर इतनी ऊंचाई पे, इतने बड़े पद पे रहने के बाद भी अगर वो कहीं भी जाते हैं, छोटे गांव में जाते हैं, छोटे लोगों से मिलते तो भी उनको नाम से बुलाते, तो वो एक उनकी बहुत ही बड़ी बात है कि इतने लोगों से मिलना होता है, देश विदेश में लोगों से मिलना होता है, इतना काम होता है, दिमाग पूरा टाइम चलता रहता है, उसके बावजूद भी जब भी अगर आप कोई भी आदमी को मिलते हो और उससे नाम से बुलाते हो तो वो बहुत ही बड़ी बात होती है। जो narendra modi सर ने जो गुजरात के लिए किया है इतने सालों में, जब से सर आए सीएम पद से लेके प्राइम मिनिस्टर तक की जो उनकी यात्रा रही है, तभी उन्होंने जो गुजरात का विकास किया है वो बहुत ही बहुत ही बढ़िया है। और गुजरात का विकास, अगर आप गुजरात के रोड, लाइट, पानी हर जगह आप देखोगे तो मुझे नहीं लगता कि पानी का कोई समस्या होगी। हर जगह पानी आता है, पीने लायक पानी आता है। और रोड्स आप गुजरात के देखेंगे तो वो बहुत ही अच्छे रोड्स है। आप कहीं भी जाओगे तो आपको नेशनल हाईवे और जो सिटी में जो रोड्स है वो एकदम डेवलप है। तो सर ने दिल से अपना गुजरात समझ के इतना ध्यान दिया, इतना विकास किया है, तो मैं बहुत ही खुश हूँ उस बात को लेके। और एक गुजराती होने नाते मुझे एक प्राउड फील होता है कि हमारे सर ऊपर वो पद पे बैठे हुए हैं और जब भी गुजरात बात आती है तो वो हमेशा अड़िखम रहते हैं। और एक कॉन्फिडेंस आता है कि जब अपने प्रधानमंत्री साहब इतने स्ट्रांग है, जो वो इतनी मेहनत करते हैं, तो एक जनता को भी एक सेटिस्फेक्शन मिलता है, उनको एक कॉन्फिडेंस मिलता है कि चलो गुजरात सुरक्षित है। बट सर का जो विज़न है वो लंबा आगे का सोच का विज़न होता है कि ये चीज़ मुझे करनी है, अगर ये चीज़ मैंने किया तो देश का और विकास होगा। वो उनका जो विज़न है, आगे का विज़न, आने वाले 10-15 सालों का विज़न है उनका, वो बहुत ही बढ़िया है कि उनको पता है कि मैं अभी कोई भी चीज़ में इन्वेस्ट करूँगा तो आने वाले 10-15 साल में ये चीज़ का देश के लिए क्या फ़ायदा होगा।